कि मैंने देखा कि बैग रखावा काफी टेम से यहां पर 40-45 मिनट कुछ हो गयते गंटा होने वाला तो मैंने यह बैग देखा था काफी लोग भी यहां से निकल देते तो मुझे लगा कोई बात कोई बंब बगर आया कुछ चीज जैसी ना हो जिससे नुफसान हो जा पपलि पर कॉल काइडिया था है देश की राजधानी दिल्ली का कनोट प्लेस का एंड बिलॉक इलाका जहां पर आज अचानक से दिल्ली पुलिस और दमकल विभाग को एक कॉल मिली जिसमें कॉल में कहा गया कि यहां पर एक लावारिष बैग पड़ा हुआ है जिसके बाद जो है आसपास का जो इलाका है महाँ पर अफरा तफरी का महौल जो है वो पैदा हो गया लेकिन मोका रहते जल से जल जो है दिल्ली पुलिस के जवान और दमकल विभाग की जो टीम है वो मोके पर पहुच गई और लगातार जो है उस बैग की तलाश तलाशी ले रही है कि आखिर जो है उसके अंदर क्या है मैं आपको दिखाना चाहूंगा वो बैग जो हमारे सामने ही रखा हुआ है और आप देख सकते हैं किस तरह से आज़ो टीम है और यहां तक की जो बं दस्ता जो है वो भी यहां पर पहुचा हुआ है बं रियोदक दस्ता मोके पर आया हुआ है औ अगर बात कें तो दिल्ली के अंदर जो है पिछले दो से तीन दिन का जो जो दिन गुजरे हैं उसमें माहौल जो है दिल्ली पुलिस के लिए काफी तनाव पुढ़ना है वो इसलिए क्योंकि इससे पहले जो है राजधानी दिल्ली के सतानवे इसकुलो को एक सो तीस से पहुआरी किया था असमें कहा गया था एसी अफवाव पर ध्यान ना देए तो अब सात यसात जो है यह भी कहा जा रहा है कि हहां पर जिस तरह से यह जो बैग मिला है इस बैग की जो तलाशी है वह भी लगता ली जा लिया रही है और यहां से आसपास का जो आपुलिस के पहुची हुई है यानि की बम निरोधग दस्ता जुए है और पुलिस के धुवारा जो है आसपास का इलाके जो है वह फाली करने के लिए कहा जा रहा है यहां से अब बैग जो है उसे ले जाया जा रहा है अब उसकी जाच होगी और ये भी अभी तक पता नहीं चल पाया है कि वो आखिर बैग जो है वो कहां से आया था कौन इसे रखके गिया है सिसेटी फुटेज आसपास की वो भी आखंगाली जा रही है उसके जरीय पता लगाने की कोश्च की जा रही है कि आखिर ये बैग जो है कहां से आया था और कौन इसे लेकर आया था और ये बैग जो है किसका है तो यहां पर आप देख सकते हैं कि डॉग स्क्राइड की टीम के सकते हैं कि कार्डन ओफ जो है वो कर दिया गया है और करड़नौफ के जरीए जो है लोगों से कहा जा रहा है कि आप यहां से दूद है फिलारी यह बैक कहा से आया इसके बारे में किसी को पता नहीं है और जाज जो है वो लगता जारी है यहां से काम कर रहा था तो मैंने देखा कि बैक रखा हुआ काफी टेम से यहां पर 40-45 म मैंने सीधर डारेक्ट नंबर पर कॉल कर दिया था ता मुझे पता नहीं था इसके अंदर कुछ है या नहीं है बस मैंने लोगों की सेफ्टिक लिए और अपने सेफ्टिक लिए फोन कर आथा तो आपने इसका बेक किसका था ता किसका अग्याद रखा हुआ आपे काफी ट समान है वो भी इस बैक के अंदर अब रामद हुआ है लेकिन यह बैक किसका ता कहां से आया था इसके बारे में अभी कुछ कहा नहीं जा सकता है तो देख सकते हैं किस तरह से दिल्लिपूल उसके जो जवान है उनके पास यह बैग है और यह बैग जो है अप साइड में ले यह अभी संशय बना हुआ है और अभी तक उसका पता नहीं चल पाया है जिसका यह बैक था फिलाल जो है आप देख सकते हैं कि प्राट प्लिस का एंड ब्लॉक का इलाका है और यहां पर जिस तरह से जब कॉल मिली थी कॉल मिलने के बाद जो है यहां पर आदिली पुलिस क कि अंदर जो है अभी आपि इसा कुछ नहीं मिल पाया है और यहां पर जो है देख सकते है किस तरह से जो है यहां पर बैक मैं क्या सामान था क्या नहीं था इस बारे में दिली पुल से जो अधिकारी है वो अभी कुछ नहीं बोल पा रहे हैं क्योंकि यह उत्राजजी भी करते हैं बिल्कुल यह कुछ नहीं बोल पारे है वह लिए गई था लेकिन ऐसा घबर मिला है लेकिन फिलाल इस बैक को भी ले जाया गया है ओर ले जाने के बाद जो है ये भी इस theo पता लगाए जा रहा है कि आखीर पिर पर में मुलते हैं तो जहर सी बात है सत्ह क्रेंट है और आप